जय माता दी। क्लास सेवन्थ की honeycomb बुक की एक और पोम करने वाले हैं जिसका नाम है चिवी, जो कि the fourth chapter the ashes that made trees bloom की पोम है। सो, ये जो चिवी पोम है, सबसे पहले चिवी का मतलब क्या होता है? चिवी मतलब कंटिन्यूसली अनोइंग या फिर नैगिंग करना किसी को, मतलब किसी के पीछे ही पड़ जाना कि ये मत करो वो मत करो, इस टाइप की चीज़ें अगर होती हैं तो that is चीविंग। मतलब कई बार पेरेंट्स नैग करते हैं, कई बार ऐसे होता है कि कंटिन्यूसली हमें कोई परेशान करते हैं, इस तरीके की जो चीज़ें होती हैं उसे कहते हैं चीवी। चीवी यहाँ पे आ, आगे देखते हैं इस पोम में, ask your yourself as well as your partner, do you like to be always told what to do और not to do. अपने आप से पूछो और अपने पार्टनर से पूछो, मतलब अपने क्लासमेट से पूछो कि क्या तुम्हें अच्छा लगता है अगर तुम्हें बार बार में कोई कह, हर बात पे ही ऐसे कहता रहता है कि ये करो वो मत करो, ये करना चाहिए वो नहीं करना चाहिए, इस टाइप की चीज़ें। Do grown ups do this in your experience? और क्या तुमसे जो बड़े होते हैं वो तुम्हारे एक्सपीरियंस में ऐसा कभी कुछ किया हुआ है? तो सब बच्चों की लाइफ में होता है ऐसा कि कभी ना कभी उन्होंने ऐसा एक्सपीरियंस किया हुआ होता है कि कभी ना कभी घर के बड़े उन्हें कुछ कहते हैं कि ये मत करो वो मत करो। तो ये सच में बहुत ही अनोइंग होता है कि कोई हमारे कंटिन्यूअसली पीछे पड़ा हुआ होता है, तो कंटिन्यूअसली अनॉय जो करता है उसे कहते हैं हम चीवी। सो, यहाँ पर ये जो पोम के राइटर हैं माइकल, उनका एक इंसिडेंट यहाँ पे लिखा हुआ है और जो बहुत ही अच्छा है। When Michael was five year old, his mother took him to nearby school for admission. जब माइकल इस पोम के पोइट जो हैं वो पाँच साल के थे, तब उनकी मम्मा ने उनका मतलब उनकी मदर ने उनका पास की एक स्कूल में एडमिशन कराने के लिए लेकर गई, कि एडमिशन के लिए उन्हें स्कूल लेकर गई। The teacher asked, what does your mother call you at home child? तो टीचर ने उससे क्या पूछा कि तुम्हारी मम्मा तुम्हें घर पे क्या बुलाती हैं, मतलब नाम पूछ रहे थे कि तुम्हें तुम्हारी मम्मा क्या कहती हैं, क्या कहकर बुलाती हैं। Michael don't came the confident reply. और कॉन्फिडेंट तरीके से रिप्लाई क्या आता है, माइकल डोंट. मतलब माइकल डोंट का मतलब माइकल ये नहीं कर, इन द सेंस कि उसकी मदर ऐसे कहती होगी Michael don't do this, Michael don't do this, Michael ये मत करो, माइकल वो मत करो। तो मतलब हर बात के माइकल के आगे डोंट लगाती हैं कि Michael don't do this, Michael don't go there, Michael don't take this. तो uh, इस तरीके की चीजें करती होंगी तो उन, उनको लगा कि उनका नाम ही माइकल डोंट है। ओके, तो कितना अच्छा नाम रखा हुआ है उन्होंने, उनको लगा कि मेरा नाम ही है। Note, to chivvy is to nag, मतलब चीवी का मतलब होता है नैग करना, किसी के पीछे ही पड़ जाना, बार बार एक ही चीज कहना। To continuously urge Someone to do something, बार बार किसी को एक ही चीज कहना कि मतलब ये करो, कुछ करने के लिए कहना। Often in an annoying way, ज्यादातर ये पीछे पड़ने के तरीके में कहा जाता है। Chivvy उसे ही कहते हैं कि मतलब पीछे ही पड़ जाना, अकॉर्डिंग टू द डिक्शनरी। तो ये मीनिंग है dictionary, according to the dictionary. अब हम पोम में देखते हैं कि पोम में जो पोइट है वो क्या कह रहे हैं कि जो माइकल हैं, मिस्टर माइकल, वो उनकी मदर उनको क्या कहती थी। और मोस्टली पेरेंट्स ऐसा ही करते हैं और मोस्टली बच्चों के साथ में ऐसा ही होता है कि इन्हीं चीज़ों के ऊपर उनको डांट पड़ती है या ये मत करो वो मत करो कहने सुनने के लिए होता है। इसके अलावा आपके पास और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी जिन पे आपके पेरेंट्स आपको वो नैग करते होंगे, जैसे कि grown up says things like, जो बड़े होते हैं, ग्रोन अप्स मतलब जो बड़े, जो हमसे बड़े हैं, says things like speak up, बोलो। जब हम कहीं पे कुछ काम होता है, कहीं पे ज़रूरत होती है, वहाँ पे बच्चे मोस्टली नहीं बोलते हैं, तो वो कहते हैं कि speak up, don't talk with your mouth full, बात मत करो जब तुम्हारा माउथ फुल का मतलब होता है कि खाना जब मुंह में हो, जब खाने से आपका मुंह भरा हुआ है तो बात मत करो। डोंट स्टेयर, घूरो मत, मतलब कभी आप किसी चीज को कंटिन्यूअसली देख रहे हो या आपको वो डांट रहे हैं तब आप घूर रहे होते हो, तभी भी वो कहते हैं कि डोंट स्टेयर। डोंट पॉइंट, मतलब किसी की और इशारा मत करो। मोस्टली बच्चे होते हैं कि वो मतलब कुछ भी बात करते हैं, किसी के बारे में भी बात करते हैं ना, तो उसकी तरफ इशारा करते हैं, जो पेरेंट्स को पसंद नहीं होता है। ऑब्वियस सी बात है क्योंकि सामने वाले को पता चल जाएगा कि बच्चा उसके बारे में कुछ कह रहा है। डोंट पिक योर नोज, अपने नाक में उंगली मत करो। Sit up and say please, तो इस तरीके की बातें कहते हैं। बैठो, उठो, से प्लीज़, कि कभी भी कुछ भी रिक्वेस्ट हो, किसी से कुछ मांगो तो प्लीज़ बोलो उसके लिए। लेस नॉइज़, कम बातें करो, आवाज़ मत करो। Shut the door behind it, जब भी तुम जाओ तो अपने पीछे दरवाज़ा ज़रूर लगाओ। कि हम होते हैं ना कि कई बार निकल जाते हैं, बच्चे भी होते हैं, तो जब हम यंग एज में होते हैं या फिर आप तो ऑफ कोर्स अगर आप सेवन्थ क्लास में हैं तो छोटे ही हैं, तो मतलब कई बार भूल जाते हैं डोर पीछे से बंद करना, तो इस चीज़ के लिए भी हमें सुनने को मिलता है। डोंट ड्रैग योर फीट, कई बार चलते हैं ना ऐसे पैर घसीटते हुए, आवाज़ आती है उसमें, तो इस तरीके से ड्रैग मत करो अपने फीट को। Haven't you got a hanky, कभी कई बार होता है ना कि कुछ आपको, आपने कुछ खाया पिया, आपने हाथ गंदे कर लिए या फिर मुंह धोया और हाथ पोंछने के लिए आपके पास कुछ नहीं है, आप इधर उधर कुछ भी जैसे कर्टेन्स को हाथ पोंछ देते हो या इस तरीके से, तो कि आपके पास हैंकी नहीं है क्या, या फिर घर से बाहर होते हो तो कुछ ऐसा करते हो, आप अपने कपड़ों को हाथ पोंछ लेते हो, तो ऐसी सुन, चीज़ें सुनने को मिलती हैं पेरेंट्स से कि आपके पास क्या हैंकी नहीं है।
Take your hands out of your pockets, अपने हाथ पॉकेट से बाहर निकालो, मतलब ये कोई रिस्पेक्ट वाली चीज़ नहीं है, बड़ों के सामने आप पॉकेट में हाथ डालकर खड़े हो तो इस तरीके की चीज़ें बोलते हैं। पुल योर सॉक्स, आप अपनी जो सॉक्स हैं वो ऊपर की तरफ खींचो, मतलब ठीक से ठीक करो उनको। स्टैंड अप स्ट्रेट, सीधे खड़े रहो। से थैंक यू, कभी भी कुछ ऐसा हो कि आपकी किसी ने हेल्प की है या फिर आपने कुछ ऐसा किसी ने आपको कुछ दिया है, सो से थैंक यू। Don't interrupt, कोई अभी कुछ बात कर रहा है या कुछ और किसी वजह से, तो कई बार कहते रहते हैं ना पेरेंट्स की बीच में इंटरप्ट मत करो, डिस्टर्ब मत करो। No one thinks you are funny, और कोई नहीं सोच रहा कि आप फनी हो, कि मतलब कई बार बच्चों को लगता है ना, या तो नर्वस हो जाते हैं या फिर इस तरीके के फेसेस बनाते हैं, तो लोग कहते हैं फैमिली वाले या फिर जो भी बड़े हैं वो कि no one thinks you are funny. Take your elbow off the table, अपनी जो एल्बो है, कोहनी है, वो टेबल से हटाओ, मतलब सीधे बैठो, टेबल पे एल्बो लगाकर क्यों बैठे हो। Then can't you make your own mind up about anything, क्या तुम्हें अपने आप से कुछ भी नहीं पता होता है क्या कि कोई भी चीज़ के लिए आ, तुम अपना माइंड अप नहीं कर सकते हो क्या, तुम्हारे पास खुद का कोई दिमाग नहीं है क्या। तो मतलब हम बहुत सारे बचपन में बहुत सारी चीज़ें सुनी हुई होती हैं पेरेंट्स से। इनमें से आपने कभी कोई कभी चीज़ के लिए आपके पेरेंट्स ने कहा हो तो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएँ। इनके अलावा भी अगर आपके पास कुछ ऐसी चीज़ है कि हाँ मेरे पेरेंट्स तो मोस्टली मुझे इसी चीज़ पे ये कहते हैं कि ये ये चीज़ मत करो, मतलब मोस्टली मुझे इसी बात पे सुनने को मिलता है, तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। और ये जो हमारी पोम थी ये माइकल रोजन की थी, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था पोइट का जो इंसिडेंट था माइकल, तो माइकल रोजन का जो इंसिडेंट था वो भी काफ़ी अच्छा था कि माइकल डोंट, उनको लगता था कि माइकल डोंट उनका नेम है। उसी तरीके से आपके पास भी कुछ एक्सपीरियंस होगा, please share with me. Hope you like it. If you like it please hit the thumbs up button, please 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 subscribe the channel, put your views and suggestion in comment section. So thank you.